Hello everyone, good morning and welcome back to my new video. तो ये जो वीडियो है ना, ये शुक्रवार का वीडियो है, सुबह का वक्त है और मैं जो है आ गई हूँ किचन में। मुझे करनी है टिफ़िन की तैयारी वंशिका के लिए। तो वेदांश की तो अभी ऑनलाइन क्लास है, सोमवार से जो है उसकी क्लास भी ऑफलाइन हो जाएगी, लेकिन अभी वंशिका को जो है ना स्कूल जाना है। तो बस यहाँ पर जो है उसी के टिफ़िन की तैयारी हो रही है। और दोपहर में ना मुझे सब्ज़ी एक बनानी ही होती है, तो मैंने सोचा चलो अभी ही जो है मैं सब्ज़ी बना के रख दूँगी, तो दोपहर में फिर जो मेरा एक सब्ज़ी वाला काम होता है ना वो थोड़ा कम हो जाएगा। मैं बना रही हूँ आलू और गोभी की सब्ज़ी। अब मार्केट में जो गोभी आती है ना वो बहुत अच्छी आती है, एकदम छोटी छोटी सी गोभी, और उसकी सब्ज़ी जो है ना वो भी बहुत टेस्टी बनती है। और साथ में जो भी आलू आए हैं वो भी नए आलू होते हैं ना, तो नई नई जो सब्ज़ी आती है उसका जो टेस्ट होता है वो बिल्कुल अलग होता है। तो यहाँ पर ना तीन गोभी ये लेकर आए हुए थे, लेकिन हुआ ये कि उसमें से ना एक गोभी में ना कीड़े थे, और गोभी में मुझे कीड़े दिख जाते ना फिर तो मैं उनको बना ही नहीं सकती हूँ। तो वो गोभी तो मैंने पूरी फेंकी, एक्चुअली उसमें बहुत ज़्यादा ही कीड़े थे, बाकी की दो गोभियाँ बहुत ज़्यादा साफ़ थी। अब यहाँ पर देखिए मैंने कढ़ाई ले ली है और इसमें मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है, थोड़ा सा राई और हींग का मैंने तड़का लगाया है। उसके बाद इसमें ऐड कर दिए हैं आलू और गोभी। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और उसके बाद जो है ना मैं इसमें जो मसाले होते हैं ड्राई मसाले वो ऐड करूँगी। और लास्ट में मैं इसमें टमाटर और लहसुन जो है ना उसको भी ऐड करूँगी। उसको मैं चॉपर में ना बारीक चॉप कर लूँगी पहले। तो गोभी की सब्ज़ी वगैरह होती है ना, चाहे आयरन की कढ़ाई में बनाओ चाहे नॉर्मल कढ़ाई में बनाओ, अगर आप टमाटर थोड़ा सा लास्ट में डालेंगे ना तो सब्ज़ी का टेस्ट तो बहुत अच्छा हो ही जाता है। साथ में टमाटर की वजह से सब्ज़ी जैसे गलने में थोड़ा सा टाइम लेती है, तो इस तरीके से ना सब्ज़ी गलने में टाइम भी नहीं लेगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे ड्राई मसाले ऐड कर दिए हैं। फिर इसको अच्छे से एक बार मिक्स किया है और ढक के पकने देंगे। जब गोभी जो है करीब नब्बे परसेंट जो है पक जाती है, उसके बाद इसको एक बार मैंने चला लिया है। और अब मैं इसमें जो टमाटर मैंने चॉप करके रखे थे और उसमें ना मैंने लहसुन भी चॉप कर लिया था। हरी मिर्ची नहीं थी मेरे पास, वरना हरी मिर्ची भी चॉप कर लो तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हल्का सा पानी और ऐड किया है और अब इसको ढक के जो है पकने देंगे। इधर मैंने थोड़ी सी ना मेथी कट कर ली थी, तो मैं मेथी के पराठे बनाने वाली हूँ। तो नॉर्मली तो बच्चे जो है आलू मेथी की सब्ज़ी ऐसे खाते नहीं हैं, बट हाँ ये है कि आटे में गूंद दो तो फिर बच्चे जो है पराठे के लिए तो मतलब खा ही लेते हैं, उसमें उनको कोई ऑप्शन नहीं मिलता है ना। मेथी निकाल भी नहीं सकते पराठों में से, कितनी मेथी निकाल लेंगे, तो यहाँ पर ऑप्शन नहीं रह जाता है कोई। तो बस मैंने फटाफट से जो है यहाँ पर आटा भी गूंद लिया है।
आटा गूंदते गूंदते ना मुझसे आज आटा थोड़ा सा गीला हो गया था। अक्सर होता है मेरे साथ, मेथी का आटा जब लगाऊँगी ना तो थोड़ा सा वो गीला हो ही जाता है, लेकिन फिर मैंने उसको अच्छे से गूंद के और उसमें मैंने हल्का सा जो है ना ऑयल डाल दिया था। और ये मैं सरसों का ही ऑयल यूज़ कर रही हूँ। तो एक तो ये पीली वाली सरसों है तो इसमें स्मेल नहीं आती है और ऊपर से ना ये पकाया हुआ तेल है। मैंने पूरी बनाई थी एक दिन तो तेल जो है पक चुका था तो बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है फिर। और बस यहाँ पर देखिए राउंड राउंड शेप के जो है पराठे बनाऊँगी मैं, कोई मतलब इसको शेप नहीं दूँगी। दो पराठे मुझे बनाने होते हैं वंशिका के टिफ़िन के लिए। पहले ना वो एक ही पराठा ले जाती थी, लेकिन अभी जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं ना तो फिर उनकी डाइट जो है ना वो बढ़ानी पड़ती है। तो इस वजह से भी मैं जो है उसको दो पराठे दे देती हूँ कि ये है कि चलो स्कूल में बच्चे खेल खेल में खा लेते हैं ना, क्योंकि अब जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं ना, बच्चों की डाइट भी फिर उसी हिसाब से होती है। वेदांश के लिए तो मुझे इतनी ज़्यादा मतलब टेंशन की ज़रूरत नहीं होती, मुझे पता है कि वो अपने एज के अकॉर्डिंग ठीक ठाक खाना खा लेता है, लेकिन वंशिका थोड़ा सा करती है रोटी वगैरह के मामले में ना। हाँ बहुत ज़्यादा फेवरेट सब्ज़ी बनी होगी तो बात अलग की है, बट उसको ये भी पता है कि अगर मैं टिफ़िन छोड़ के लाई तो मम्मी की बहुत ज़्यादा डांट पड़ेगी, तो फिर वो जो है ना स्कूल से खा के आ जाती है। तो बस यहाँ पर मैंने फटाफट से उसके लिए दो पराठे जो है वो सेक दिए हैं, वो नाश्ता नहीं करके जाएगी आज, उसने मना कर दिया था। तो मैंने यहाँ पर देखिए उसके लिए सब्ज़ी रख दी है और उसके साथ ही पैक कर दूँगी उसके लिए दोनों पराठे। और आज ना मैं उसे दे रही हूँ वेदांश का टिफ़िन। अच्छा <laughs> क्या होता है ना, जो हाथ में लगता है, मेरे हाथ में जल्दीबाजी में यही लगा, तो फिर मैंने जो है इसी में ही उसको उसका जो लंच है वो पैक कर दिया। और फ्रूट ब्रेक के लिए मैं इसको एप्पल दे रही हूँ। पहले इसने साफ़ मना कर दिया था, बट मेरे ज़बरदस्ती ज़िद करने पर जो है ना ये मान गई। और काफ़ी दिन हो गए थे फ्रूट ब्रेक में ना इनको बस बनाना दे दो, बनाना दे दो। मैंने कहा आज एप्पल ले जा, तो बोलती कट करके दोगे तो मैं ले जाऊँगी। तो फिर मैंने इसके लिए जो है यहाँ पर कट कर दिया है। टिफ़िन हो गया है पैक। अब ये यहाँ पर जो है अपना तैयार हो रही थी, तो तब मैंने इसका टिफ़िन जो है इसके बैग में रख दिया है। तो जिस दिन अकेले इसको जाना होता है ना उस दिन टाइम पे हो जाती है सारी चीज़ें। वेदांश के साथ जो है ना मुझे बहुत ज़्यादा चिल्लाना पड़ता है, लेकिन इसके साथ मुझे ऐसा कुछ नहीं करना पड़ता क्योंकि मुझे पता है कि फटाफट से अपना सारे काम खुद ही कर लेगी। बस इसके बाल बनाने रहते हैं मुझे, तो अभी जो है ना मैं इसके बाल बना लूँगी। कोई मुझसे पूछ रहा था कि आप वंशिका के लिए कौन सा शैम्पू यूज़ करते हो, तो वंशिका के लिए मैं कोई अलग सा शैम्पू यूज़ नहीं करती हूँ, जो हम लोग सब यूज़ करते हैं ना वही मैं यूज़ करती हूँ। मतलब जो मैं अपने बालों पे लगाती हूँ वही मैं वंशिका के बालों पे भी लगा देती हूँ। और हमारे साथ भी ऐसे ही होता था बचपन में, मम्मी जो शैम्पू यूज़ करती थी हम भी उसको यूज़ करते थे, तो ऐसा कुछ नहीं है कि इनके लिए मैं अलग से कुछ लेकर आती हूँ। तो यहाँ पर जो है मैंने वंशिका की चोटी कर दी है और बस अब वो निकल जाएगी स्कूल के लिए।
सब रख दिया है मैंने। और सेट पूरा टिफिन फिनिश करके आना, ठीक है? छोड़ना मत कुछ भी। आराम से। और इस चेयर से चली जाना। वेदू गुड मॉर्निंग उठो। क्या हुआ? उठना नहीं है?
नींद आ रही है बहुत तेज।
नींद तो बेटा सबको आती है। क्लास है आठ बजे से। हाँ? कितने बजे उठेगा जल्दी बता। दीदी चली गई स्कूल, जल्दी बता कितने बजे उठेगा।
उठ जाऊँगा दस पंद्रह मिनट में, पता नहीं क्यों बहुत तेज नींद आ रही है।
पता नहीं क्यों आ रही है यार, ये बहुत दिक्कत वाली बात हो गई, पता नहीं क्यों बहुत तेज नींद आ रही है। <laughs> चल अच्छा, मैं तेरे को दस मिनट और दे रही हूँ, ठीक है? दस मिनट बाद उठ जाएगा ना? चल ठीक है।
पंखा चला दो।
पंखा चलाऊँ? ठंड लगेगी पंखे में।
नहीं लगेगी।
ठीक है। उसके बाद जो है मैं आ गई हूँ बैल्कनी में, तो यहाँ से वंशिका की दिखती है बस, तो बस उसको ही देखने आई थी। हालांकि काफ़ी दूर होता है, तो अभी तो जैसे आदत पड़ गई है ना, तो बस जो है पहचान में आ जाती है कि कौन सी बस कौन से स्कूल की है। उसके बाद यहाँ पर मैं बनाऊँगी अपने लिए अदरक वाली चाय, जो कि मेरा सुबह का एनर्जी ड्रिंक है, मेरी सुकून वाली चाय। और चाय वगैरह पीने के बाद फिर मैं करूँगी अपने जो बाकी के काम होते हैं उनको शुरू। और आज मैंने अदरक के साथ ना थोड़ी सी इलायची भी ऐड कर दी है। ये इलायची पाउडर ना पीछे छुपा हुआ था बर्तनों के, बर्तनों के क्या वो जो डिब्बे होते हैं ना मसाले के, उसके पीछे छुपा हुआ था। आज अचानक से मेरी नज़र पड़ी तो फिर मैंने सोचा चलो थोड़ी सी इलायची जो है ना वो भी डाल लेते हैं। बस इधर चाय वगैरह पीने के बाद अब मैं करूँगी काम। अच्छा हुआ ये कि मैंने बेड खोला था और मैं बच्चों के ना गर्म कपड़े देख रही थी, और जितने गर्म कपड़े देखे सारे छोटे हो गए। भाई हर बार का यही होता है, जैसे सर्दियों के कपड़े इतने ज़्यादा छोटे हो जाते हैं, मुझे समझ नहीं आता कि ये रखे रखे छोटे हो कैसे जाते हैं। कहाँ मैं सोची थी कि चलो इस बार मुझे अभी कुछ नहीं लेना पड़ेगा, इनके पास गर्म कपड़े काफ़ी सारे रखे हुए थे, स्पेशली वंशिका के पास, लेकिन सारे के सारे ही छोटे हो गए हैं। मतलब <laughs> जब सोचो ना कि चलो थोड़ा सा पैसा बचाएंगे, उसी टाइम पे कोई ना कोई नया खर्चा आ ही जाता है, जैसे कि अभी आ गया है। अब इसके पास मतलब गर्म कपड़ों के नाम पे कुछ भी नहीं है, तो मुझे इसके लिए सारे ही गर्म कपड़े दोबारा से लेने पड़ेंगे। वेदांश के भी छोटे हो गए हैं, उसके लिए भी लूँगी, लेकिन वंशिका के होता है ना, लड़कियों के लिए मुझे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है, लड़कियों के पास अलग-अलग तरीके के कपड़े होने चाहिए। लड़कों का तो वही है कि जीन्स वगैरह में काम चल जाता है। तो बेड खोला था, कपड़े निकाले, जब देखा कि सारे कपड़े तो छोटे हो गए तो मैंने वापस उसी में ही डाल दिए सारे कपड़े। थोड़े से बाहर ये सोच के निकाले थे कि चलो मैं देख लेती हूँ, और वेदांश को मैंने बोला कि वंशिका के तू लोअर पहन लेगा जो छोटे हो गए, उसने साफ़ मना करा, बोलता है मैं लड़कियों वाले लोअर नहीं पहनूंगा, तो अब मैं ना उनको किसी को दे दूँगी। तो हर साल वही होता है ना, सर्दी हो चाहे गर्मी हो, इनके कपड़े छोटे हो जाते हैं। अब मुझे ये भी पता है कि अब जैसे गर्मियों के कपड़े जब हम निकालेंगे ना बेड से, वो गर्मी के कपड़े भी छोटे हो चुके होंगे। अच्छा, सबके साथ होता है ना ऐसा, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। खैर उधर जो है मैं रूम ठीक करके आ गई हूँ। अब मैं आई हूँ दूसरे वाले रूम में और मुझे यहाँ पर बेडशीट चेंज करनी है। और मैंने ना दोनों रूम के लिए ही गर्म वाली बेडशीट निकाल ली थी, लेकिन वेदांश ने बोला कि मम्मा अभी हमारे रूम में ना आप गर्म बेडशीट मत बिछाओ, हमें ना रात को गर्मी लगती है। और वैसे भी ना फ़ैन खोलते ही अभी तो मतलब ठंडी आई है, बट ऐसी भी नहीं आई कि फ़ैन की ज़रूरत ना पड़े। रात को थोड़ा बहुत दो तीन नंबर पे ना हम लोगों को फ़ैन चलाना ही पड़ता है। तो मैंने बच्चों के रूम में फिर उनकी वही वाली बेडशीट बिछा दी है जो मैंने दिवाली के टाइम पे ली थी। और ये वाली बेडशीट मुझे सच में बहुत अच्छी लगती है, ऐसे कलरफुल सी ना अच्छी लगती है बच्चों के रूम पे ना। तो मैंने यहाँ पर बेडशीट चेंज कर दी है, उसके बाद पिलो कवर भी लगा दिए हैं, फिर इनकी ब्लैंकेट सेट कर दूँगी। कोई मुझसे पूछ रहा था कि दीदी आपने ब्लैंकेट कहाँ से लिए हैं बता दो। तो देखो जो ब्लैंकेट है ना, मेरे दोनों ही ब्लैंकेट बहुत पुराने हैं। एक जो पिंक वाला था वो तो मेरी शादी का ब्लैंकेट है, और जो दूसरा ब्लैंकेट है वो भी बहुत ज़्यादा पुराना है, मतलब उस ब्लैंकेट को भी करीब छः सात साल हो गए हैं। और जो ब्लैंकेट के कवर आप देखते हैं जो फ़िलहाल के लिए मैंने जो है बिछाए हुए हैं, वो मैंने हरिद्वार से लिए थे, मतलब ऑनलाइन नहीं ख़रीदा था। और कवर के साथ साथ जो बेडशीट होती है गर्म वाली, जिनको कि पूरी गर्मियों में हम एसी की कंबल बना के ओढ़ते हैं, वो भी मैंने हरिद्वार से ही ख़रीदी थी। तो देखिए जो है सारा जो भी डस्टिंग का काम था वो हो गया है। उसके बाद मैं बालकनी में आई हूँ, मुझे स्क्रबिंग करनी थी आज।
तो Agaro का जो electric spin mop है ना, मैं उससे जो है इसकी स्क्रबिंग करूँगी, अच्छे से स्क्रबिंग हो जाती है। इससे क्या होता है ना कि जितनी भी मिट्टी वगैरह बहुत ज़्यादा चिपकी होती है ना, वो बहुत आसानी से निकल जाती है। और क्योंकि सर्फ डाल देते हैं ना बालकनी में, तो फ़र्श भी बहुत अच्छे से चमक जाता है बालकनी वाला। तो बस मैंने अच्छे से जो है पूरी बालकनी की स्क्रबिंग कर दी थी। बहुत दिन से मैंने बालकनी वॉश नहीं की थी ना, इस वजह से। और इसके बाद जो है यहाँ पर पानी डाल के मैं वाइपर लगाऊंगी, तो सारा जो है बालकनी को मैं सुखा लूँगी एक बार वाइपर से। तो बस पानी डाल लिया है मैंने, और देखिए कितने अच्छे से जो है ना बालकनी एकदम चमक जाती है इससे। तो हफ्ते में ना एक बार मैं इससे ज़रूर जो है अपनी बालकनी क्लीन करती हूँ। तो, तो बस इसी क्लीनिंग के साथ करती हूँ इस वाले वीडियो का एंड। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब, तब तक के लिए bye bye and take care.